कि एक आदिवासी को अगर इस देश का राष्टपती बनाया गया है तो मनीपूड में जब अत्याचार हो रहा था तो मान्य राष्टपती ने अपने मुह पे क्यों चुप़ी साथ रखी है मेरी एक दोस्त है उसने मुझे कहा एक दिन कि मुझे मोदी जी बहुत पसंद है हमने कहा कि तुमको हम ना पसंद है यह बात कोई दिक्कत नहीं है लेकिन तुमको अगर मोदी जी पसंद है तो एक बात हम तुमको कहना चाहते है इश्वर करें कि तुमको मोदी जैसे ही पती म दूर से बात बहुत अच्छा लगता है अपने पर जब कर बात आ जाए तो उसका आसर समझ में आने लगता है आप मुझे बताइए जो महिलाएं ये कह रही थी कि बिजभूसन जी ने कुछ नहीं किया रही पाएंगी बिजभूसन के साथ जीवन बिता पाएंगी उसके साथ हमारे समाज में जो आज हो रहा है उसको हमको बहुत गंभीरता से समझने की जरूरत है जो अधिकार हमको एक-एक करके बिना लड़े मिल गए इस देश में समान वोट के अधिकार के लिए कोई महिला अंदोलन नहीं हुआ जब संबिधान लिखा जा रहा था तो वोट का अ महिलाएं सामिल होंगी इसके लिए कोई आंदोलन नहीं हुआ महात्मा गांधी ने अपने इनिसियेटिव से उस भक्त जो है हमारा अखिल भारतिय महिला संग नहीं था महिला कॉंग्रेस नहीं था उस वक्त लेकिन गांधी जी ने महिलाओं को घर से निकाल करके अपने आंदोलन में सामिल कराया और आप जानते हैं सराब बंदी के खिलाप जो पिकेटिंग का आंदोलन होता था वो पूर्ण रूप से महिलाओं का आंदोलन था महिलाओं जाती थी और सराब के दुकानों को बंद कराती थी महिलाओं को राजनिती की मुखधारा में ले करके आए ये एक प्रोग्रेसिव सोच थी प्रोग्रेसिव सोच के चलते संबिधान सभाकाई से निर्मान हुआ जिसमें महलाओं के प्रतनिधित को सुनिश्चित किया गया और ये प्रोग्रेसिव डेमोक्रसी थी कि अमरीका में आज तक अमरीका कहता है निकि हम दुनिया का सबसे मॉडर्न देश है मॉडर्निटी का ठेकेदार है अमरीका में आज तक कोई महला राष्टपती नहीं बन पाई है और हमारे हैं महला राष्टपती बनी और उसी आधार पे भाजपा को कहने का ये हक मिला कि हम एक आदिवासी को राष्टपती बना रहे हैं बोलिए लेकिन प्रस्ण ये है आज हमारे सामने कि एक आदिवासी को अगर इस देश का राष्टपती बनाया गया है तो मनीपूर में जब अत्याचार हो रहा था तो मानिय राष्टपती ने अपने मुह पे क्यों चुपी साथ रखी है प्रस्टपती नेंono